बीटाउन की क्यूट कपल आलिया भट और रंबीर कपूर हमेशा हमेशा के लिए एक दूजे के हो चुके हैं 14 प्रेल को रंबीर और आलिया ने रचा ली है शादी और अभी तक उनकी शादी के अंसीन फोटोस सोशल मीडिया पर धमाल मचा रही है रंबीर और आलिया ने सिंपल और एलिगेंट तरीके से अपनी शादी रचाई और सोशल मीडिया पर फोटोस को भी वाइरल किया जिन से नजरे हटा पाना काफी मुश्किल है अब आलिया भट की पोस्ट वेडिंग सेरेमिनी से कुछ फोटोस सामने आई हैं जिसमें आप देख सकते हैं आलिया भट का सुहागलोग जो वाकई काफी कमाल लग रहा है जी हैं दोस्तों शादी के अगले दिन यानि की शादी के पहले दिन आलिया भट रेट कलर के सूट में काफी खुबसूरत नजर आई हैं आप देख सकते हैं कि किस तरीके से अपनी दोस्तों के साथ ससुराल में मस्ती करती नजर आ रही है आलिया भट रन्बीर कपूर आलिय भट ने पांस साल की डेटिंग के बाद अपने घर वास्तो में 14 अप्रिल को शादी रचाई पोटोज में रेड कलर के सूट में उनका सुहागल लुक देखने को मिल रहा है जो कि फैंस को काफी अट्रैक्ट कर रहा है। सोशल मीडिया स्क्रॉल करने पर हमें आलिया और अंबीर की कई सारी फोटोज देखने को मिली जो अभी तक नहीं देखी थी। मस्ती से भरी फोटोज में कपल को आलिया की ब्राइड मेट्स के साथ पोज देते भी देखा गया। वहीं एक फोटो में रंबीर कपूर अपनी सबी सालियों के साथ पोज दे रहे हैं वह इस दरान उन्होंने हाथ में कागस का टुकड़ा भी पकड़ा है। बाकी फोटोज में आप देख सकते हैं कि आले भट अपनी दोस्तों के साथ कैसी पोस्त दे रही हैं मस्ती कर रही है। फिल्म के शूटिंग के लिए निकल रही थी परिंगलर के सूट में आलिया भट बेहत खुबसूरत नजर आ रही थी इसके साथ ही जुस तरीके से उन्होंने सिंपल लुक कैरी किया शादी के बाद कुछ लोगों को हाला कि उनका ये लुक जादा पसंद नहीं आया क्योंकि का कहना है कि शादी के बाद लड़की के हाथों में चूड़ा होता है सिंदूर होता है मंगल सुत्र होता है लेकिन आलिया भट ने इन सब चीजों को साइड में रखते हुए वहीं चीज कैरी की जोने काफी पसंद आती है फिलाल तो आमने में जल्दी से कॉमेंट सेक्शन में आकर ये बताए कि आलिया भट का ये सुहाग लुक आपको कैसा लगा हुआ